Revocation, ratification, termination, sub agent, काफ़ी सारे टॉपिक्स हैं Agency के अंदर, पर अभी हम लोगों ने 95% Indian Contract Act का सिलेबस कवर कर लिया है। अब जो बचा 5% है वो दो लेक्चर्स में कवर हो जाएगा। तो आज के इस लेक्चर को शुरू करने से पहले मैं बताना चाहता हूँ कि लास्ट लेक्चर में हमने क्या किया था। अगर आपने अभी तक वो लेक्चर नहीं देखा है तो आप ज़रूर देखिए, तभी आपको आगे की पूरे Agency के टॉपिक समझ आएंगे। जी हाँ, हमने पहले किया था Agency के जनरल प्रोविजंस। Agency के जनरल प्रोविजन सेक्शन 182 से स्टार्ट होकर 189 पर ख़त्म है। उसके बाद में जो सब एजेंट का चैप्टर है वो हमने अभी हॉल्ट पर रख रखा है, थोड़ी देर का ब्रेक लगा रखा है उसके ऊपर। और उसके बाद में हमने लास्ट लेक्चर में रेटिफिकेशन को चालू किया था और ख़त्म भी किया था सेक्शन 196 से सेक्शन 200 पर। और आज इस लेक्चर के अंदर हम रिवोकेशन को कवर करेंगे। जी हाँ, रिवोकेशन ऑफ अथॉरिटी कहाँ से स्टार्ट है? सेक्शन 201, 201 से स्टार्ट है। तो इस चैप्टर को स्टार्ट करने वाले हैं हम रिवोकेशन। रिवोकेशन क्या होता है कि Principal किस तरीके से Agency जो होती है एजेंट की, उसे रिवोक कर देता है। जो अथॉरिटी होती है Principal की, उस अथॉरिटी को रिवोक कर देते हैं Principal साहब। और इसके अंदर और ऐसे भी प्रोविजंस हैं कि एजेंट के पास में भी ऐसा लीगल राइट है कि किस तरीके से वो अपनी Agency को रेनाउंस कर सकते हैं, कि वो खुद भी अपनी Agency को टर्मिनेट करवा सकते हैं। तो आइए बिना किसी देरी के सेक्शन 201 पर आते हैं और जल्दी से इन चैप्टर्स को, इस लेक्चर को ख़त्म करते हैं। तो आइए जल्दी से सेक्शन 201 पर आते हैं। Marginal note termination of agency की बात करा है। जी हाँ, पूरी Agency को ही टर्मिनेट करने की बात सेक्शन 201 कह रहा है। तो आइए इसके अंदर पांच ऐसी चीज़ें बता रखी हैं जिस तरीके से Agency टर्मिनेट कर सकती है। छठी ऐसी कोई, मतलब सिक्स्थ ऐसी कोई भी चीज़ नहीं है सिक्स्थ जिसमें Agency को टर्मिनेट करने का बताया गया है। सिर्फ पांच ही ऐसी चीज़ें हैं जिस तरीके से Principal या एजेंट अपनी Agency को टर्मिनेट करवा सकते हैं। सबसे पहली चीज़ जो है वो है an agency is terminated by the principal revoking, revoking his authority. Principal के पास में ही ये पावर है, सोलेली Principal ही Agency को रिवोक कर सकता है। ये पावर एजेंट के पास में नहीं है कि वो अपनी Agency को रिवोक कर सकें। पर जो दूसरा एसेंशियल है वो ये है कि और by the agent renouncing the business of the agency. जी हाँ, एजेंट के पास में क्या है कि एजेंट रेनाउंस कर सकता है खुद से कि अब मैं आपके यहाँ पे काम नहीं करना चाहता, इस Agency को टर्मिनेट करना चाहता हूँ। तीसरी चीज़, और by the business of the agency being completed, कि जो काम के लिए Agency दी गई थी एजेंट को, वो काम ही कंप्लीट हो गया। मान लीजिए कोई गुड्स बेचने के लिए एजेंट को अपॉइंट किया गया था, उसने वो गुड्स बेचे तो काम कंप्लीट हो गया, तो इस तरीके से भी Agency टर्मिनेट हो जाती है अपने आप। चौथी चीज़ है, और by either the principal और agent dying और becoming of unsound mind.
या तो Principal या एजेंट, दोनों की बात हो रही है इस चौथी वाली ऑप्शन के अंदर कि दोनों या तो आइदर या Principal या एजेंट मर गए या मर रहे हैं या वो अनसाउंड माइंड के हो गए, तब भी Agency टर्मिनेट हो जाती है। अगर Principal हुआ तब भी हो जाएगी, एजेंट हुआ तब भी हो जाएगी। और पांचवी और आखिरा, आखिरी जो ऑप्शन है वो ये है कि by the Principal being adjudicated and insolvent under the provision of any act for the time being in force for the relief of insolvent debtors, कि या तो Principal इंसॉल्वेंट हो गए कि अब उनके पास में दिवालिया घोषित हो गए, उनके पास में अब पैसा ही नहीं है कि वो Agency को आगे और चला सकें, जो काम Principal कर रहे हैं उस काम को Principal और आगे चला सके, कंटिन्यू कर सके ऐसे प्रोफेशन को जो भी वो कर रहे हैं। तो इस तरीके से अगर वो उनके पास में या वो व्यक्ति इंसॉल्वेंट हो जाता है तो उस समय भी Agency टर्मिनेट हो जाती है। Section 201 यहीं ख़त्म होता है। अब जो है वो है Section 202। इसका मार्जिनल नोट क्या कह रहा है कि termination of agency where agent has an interest in subject matter. तो Section 202 को पढ़ते हैं आगे, where the agent has himself an interest in the property. अगर एजेंट का खुद का ही उस प्रॉपर्टी के अंदर, जिस प्रॉपर्टी में वो व्यक्ति डील कर रहा है, जैसे मैं आगे इलस्ट्रेशन के साथ बताऊंगा, उसमें जो भी काम एजेंट करता है अगर उसके अंदर एजेंट का खुद का भी इंटरेस्ट है, which forms the subject matter of the agency, और जो प्रॉपर काम जो एजेंट कर रहा है उसी के अंदर इंटरेस्ट होना चाहिए एजेंट का, and the agency can not in the absence of an express contract be terminated to the prejudice of such interest. मतलब अगर कोई काम जो एजेंट कर रहा है, अगर उस काम के अंदर एजेंट का इंटरेस्ट है, तो यहाँ पर आप उस एजेंट, एजेंट की Agency को टर्मिनेट नहीं कर सकते हैं। और आप इस तरीके से भी Agency को टर्मिनेट नहीं कर सकते कि जो एजेंट है उसे उससे हार्म हो जाए। अगर वो Agency टर्मिनेट होती है तो उससे उस व्यक्ति को, एजेंट को हार्म नहीं होना चाहिए, तब तो आप Agency को टर्मिनेट कर सकते हैं। पर अगर हार्म हो रहा है तो आप Agency को टर्मिनेट नहीं कर सकते हैं। ये लास्ट लाइन में लिखा है कि be terminate, can not be terminated to the prejudice of such interest. Prejudice मतलब हार्म पहुंचाना किसी को। तो अगर एजेंट को उससे हार्म पहुंच रहा है तो ऐसे टाइम पर आप Agency को टर्मिनेट नहीं कर सकते। फर्स्ट इलस्ट्रेशन पढ़ते हैं, समझ आएगा कि A gives authority to B to sell A's land and to pay himself out of the proceeds of the debts due to him from A. इस इलस्ट्रेशन में ये कहा जा रहा है कि ए जो है वो Principal है, ए ने अथॉरिटी दी किसको, बी को, बी एजेंट है, कि आप मेरा लैंड बेच दो। किसका लैंड है, ए का, Principal का लैंड है, पर अथॉरिटी दी बी को कि आप मेरा लैंड बेच दो, ठीक है। और उस लैंड को बेचने के बाद जो भी पैसे आए उससे आप जो अपना उधारी है, उधारी कौन सी है कि ए ने, Principal ने ही कुछ उधारी कर रखी थी एजेंट के ऊपर कि मान लीजिए कुछ सैलरी देनी थी, सैलरी नहीं दी तो सैलरी बच गई। अब किसका डेप्ट है ये कि Principal को चुकाना तो है ही क्योंकि सैलरी नहीं दी एजेंट की। तो यहाँ पर जो इसी बात, इसी इलस्ट्रेशन में यही कहा गया कि out of the proceeds of the debts due to him from a, जो Principal के जो डेप्ट्स हैं एजेंट के ऊपर, तो एजेंट जो लैंड बेचने के बाद पैसा है उससे अपने पैसे भी चुका ले, मतलब अपने पैसे भी ले ले, काट ले और उसके बाद की पेमेंट जो बचती है वो Principal को दे दे। A can not revoke his authority nor can it be terminated by his insanity और डेथ। तो यहाँ पर जब तक वो लैंड नहीं बिक जाता, उसके पैसों से जो उधार है एजेंट का वो नहीं चुकाया जाता Principal के द्वारा, तब तक Principal उसकी Agency नहीं टर्मिनेट कर सकता, किसकी, बी की। इवन तो अगर उस Principal को डेथ हो गई Principal की या वो पागल हो गया, इंसेन हो गया, तब भी वो Agency को टर्मिनेट नहीं कर सकता, क्योंकि यहाँ पर इंटरेस्ट है एजेंट का उस प्रॉपर्टी के बिकने पर। ठीक है, Section 202 खत्म होता है, Section 203 पर आते हैं। अब Section 203 जो है वो हमेशा Section 202 के साथ ही रीड करा जाएगा। कैसे, मैं बताता हूँ आगे। Section 203 खुद ही कह रहा है कि मुझे रीड करिए Section 202 के साथ। चलिए आगे पढ़ते हैं कि when Principal may revoke agent's authority. अभी जो Section 202 हमने पढ़ा वहाँ पर बताया जा रहा था कि Agency को टर्मिनेट नहीं कर सकते, रिवोक नहीं कर सकता Principal, क्योंकि अगर कोई इंटरेस्ट है एजेंट का। पर यहाँ पे ये कहा गया है कि जो Agency है उसे आप रिवोक कर सकते हैं। तो कब कर सकते हैं वो Principal के बारे में बताया गया है कि Principal कब रिवोक कर सकता है। The Principal may save as is otherwise provided by the last preceding section, ये मत पढ़िए, revoke the authority given to his agent at any time, कभी भी कर सकता है, पर before the authority has been exercise so as to bind the Principal. इस लाइन को मार्क कर लीजिए, before the authority has been exercise, मतलब जब तक उस एजेंट को काम नहीं दिया गया उससे पहले अगर Principal चाहता है कि नहीं Agency को टर्मिनेट कर दिया जाए, तब आप Agency को टर्मिनेट कर सकते हैं, क्योंकि जब तक अथॉरिटी को एक्सरसाइज नहीं गया, कराया गया। और अगर आपने थोड़ा बहुत भी काम उस एजेंट से करवा लिया तब आप उसकी Agency को टर्मिनेट नहीं कर सकते यूँ आसानी से। Section 203 काफ़ी छोटा है, इससे ज़्यादा मैं उम्मीद नहीं करता हूँ या मैं नहीं चाहता कि आपको समझाऊँ, तो आप समझ गए होंगे। अब जो Section 204 है हम उस पर आते हैं कि Section 204 मार्जिनल नोट है, revocation where authority has been partly exercised. जी हाँ, पार्टली एक्सरसाइज, अगर आधा काम भी एजेंट ने कर दिया या आधी अथॉरिटी भी Principal ने एक्सरसाइज कर ली, तब आप Agency टर्मिनेट कर सकते हैं या नहीं, इसके बारे में बताया जा रहा है Section 204 के अंदर। तो आगे पढ़ते हैं, the Principal can not revoke the authority. जी हाँ, can not revoke the authority given to his agent of the after the authority has been partly exercised. जी हाँ, पार्टली अगर आपने एक्सरसाइज करवा दी तब आप Agency को टर्मिनेट नहीं कर सकते, रिवोक नहीं कर सकते। So far as regards such acts and obligation as arise from the act already done in agency.
पर यहाँ पर आगे बताया गया है कि आप कब कर सकते हैं। अगर पार्टली भी एक्सरसाइज कर ली है तो आप कब कर सकते हैं, ये आखिरी की लाइन में बता रखा है। अगर कोई उस एक्ट से एजेंट की कोई ऑब्लिगेशन बन जाती है तब आप उस Agency को टर्मिनेट नहीं कर सकते। पर अगर उस एक्ट से एजेंट के पार्टली एक्सरसाइज जो उसने एक्ट किया है, आधा एक्ट जो किया है, अगर उससे भी उस व्यक्ति की ऑब्लिगेशन नहीं बनती तो उस एजेंट की Agency को आप टर्मिनेट कर सकते हैं। नहीं समझ आया मैं जानता हूँ, पर इतना जो मैंने समझाया उसे समझ आया। अब मैं जो इलस्ट्रेशन आपको दूंगा ना, आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि क्या बात मैं कर रहा हूँ। तो यहाँ पर मान लीजिए कि अगर आपका, आपका वुडन का काम है, ठीक है, तो यहाँ पे आप वुडन के फर्नीचर बेचते हैं, आप Principal है, आप एक आदमी को अपॉइंट करते हैं कि और जगह जगह घर घर जाओ आप हमारे एरिया में और बोलो कि हमारे जो फर्नीचर है आप उसकी एडवर्टीज़मेंट करो, और अगर कोई इंसान उसे ख़रीदने को राज़ी होता है कोई व्यक्ति, तो आप उसे बेच दीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर वैसा ही काम करने एजेंट जाता है। तो एजेंट क्या करता है, एजेंट उन्हें अपने मोबाइल में फ़ोटो दिखाता है कि ये देखिए ऐसे ऐसे गुड्स हैं हमारे पास। अब वो सारा वुडन का सामान तो लेकर जाएगा नहीं उनके घर पे, और हर घर पर रुक रुक कर तो वो दिखाएगा नहीं कि ये देखिए ये सामान है, ये सामान है। तो ऐसा ही करता है कि वो फ़ोटोज़ खींच के अपने मोबाइल में लेके जाते हैं और वहाँ दिखाते हैं। और हर ग-, किसी घर में अगर मान लीजिए किसी को पसंद आ जाता है, कोई कुर्सी है, कोई चेयर है जो सब पसंद आ जाती है, तो वो उससे पैसे ले लेता है एजेंट और उसको कहता है कि आपको अगले ही दिन हम लोग डिलीवरी दे देंगे। तो वहाँ पर जो कॉन्ट्रैक्ट साइन होता है कि एजेंट आया था, अगर उस एजेंट के नाम से वो कॉन्ट्रैक्ट साइन हो जाता है, वो जो व्यक्ति है जो थर्ड पार्टी जो ख़रीदना चाहती है वो कहती है कि सर आपने मुझसे पैसे तो ले लिए हैं, अब अगर आप नहीं देते हैं तो ये आपकी जिम्मेदारी है। तो एजेंट की अगर वहाँ पर ऑब्लिगेशन बन जाती है उस सामान को अगले दिन डिलीवर करने की, तब यहाँ पर Principal उस Agency को रिवोक नहीं कर सकता, ठीक है। पर मान लीजिए कि अगर उस एजेंट, उस समय एजेंट की कोई ऑब्लिगेशन नहीं होती, वो जो व्यक्ति है थर्ड पार्टी वो कहता है कि Principal से अब हम देख लेंगे, Principal साहब को हम जिम्मेदार ठहराएंगे अगर वो हमारे को अगले दिन कुर्सी लाकर नहीं देते, चेयर लाकर नहीं देते वुडन की। तो यहाँ पर कोई ऑब्लिगेशन नहीं है एजेंट की। एजेंट का जो आधा काम था, एजेंट ने पैसे ले लिए, पैसे Principal को दे दिए, अब आधा काम जो बचा है वो Principal की जिम्मेदारी है उसको डिलीवर करना उस चेयर को नेक्स्ट डे। तो यहाँ पर कोई ऑब्लिगेशन नहीं है एजेंट की। तो यहाँ पर इस समय 204 सेक्शन के अंदर, 204 के अंदर Principal Agency को रिवोक कर सकता है, टर्मिनेट कर सकता है, समझे। तो इसी लाइन में इसीलिए कहा है कि एक्स और ऑब्लिगेशन अराइज नहीं होनी चाहिए Agency के अंदर। मैं चाहता हूँ, मैं मानता हूँ कि आप लोगों को इस Section 204, 204 बहुत आसानी से समझ आया। अब आगे आते हैं Section 205 पर। अब जो सेक्शन हम पढ़ने वाले हैं वो सिर्फ कंपेंसेशन को डिवोट है। जी हाँ, Section 205 कंपेंसेशन की बात कर रहा है।
कि अगर Principal एजेंट की Agency को रिवोक करते हैं तो उन्हें कंपेंसेशन देना पड़ेगा, एजेंट अगर Agency को रिनाउंस करते हैं तो उन्हें Principal को कंपेंसेशन देना पड़ेगा। मतलब ताली, ताली जो है वो दोनों हाथों से बजाई जा रही है। तो यहाँ पर आइदर केस में कंपेंसेशन तो देना है, पर अगर ये चीज़ कंपलसरी है या नहीं ये देखते हैं हम Section 205 के अंदर कि when there is an express और implied contract that the agency should be continued for any period of time. अब हम नई नई जॉब कभी ज्वाइन करते हैं तो वहाँ पर छः महीने का प्रोबेशन पीरियड होता है। तो छः महीने का जो प्रोबेशन पीरियड होता है, अगर हम उसे कंप्लीट नहीं करते तो हमें कुछ कंपेंसेशन के तौर पे उस कंपनी को देना पड़ता है कि जी हम आपको जो सर्विसेज देने का हमने वादा किया था वो सर्विसेज हम बीच में छोड़ कर जा रहे हैं, अगर हम जॉब कभी भी बीच में ही छोड़ देते हैं। तो यहाँ पर वही बात हो रही है कि when there is an express, या तो एक्सप्रेस लिखित या कैसा भी कॉन्ट्रैक्ट था या इम्प्लाइड कॉन्ट्रैक्ट था कि Agency ना कुछ एन नंबर ऑफ टाइम के लिए, एन नंबर ऑफ डेज के लिए कम कंटिन्यू रहेगी। तो यहाँ पर जो Principal है उसे कंपेंसेशन देना पड़ेगा एजेंट को, अगर वो उस एजेंट की Agency को रिवोक करने जाता है तो बीच में ही। और सेम बात एजेंट के लिए भी कही गई है कि अगर एजेंट उस पूरे टाइम को पूरा करने से पहले, मतलब उसकी पूरी सर्विसेज देने से पहले ही अगर वो Agency को रिनाउंस करना चाहते हैं तो यहाँ पर उन्हें कंपेंसेशन देना पड़ेगा किसको, Principal को। As the case may be for any previous revocation और renunciation by the agency without sufficient cause. अगर कब देना पड़ेगा कंपेंसेशन, एक बात दोनों व्यक्तियों के लिए कही गई है, Principal और एजेंट के लिए, उन्हें कंपेंसेशन तब देना पड़ेगा जब उनके पास में कोई सफिशिएंट कॉज नहीं है उस Agency का टर्मिनेशन के लिए। Principal ने अगर कोई सफिशिएंट कॉज या सफिशिएंट रीज़न नहीं दिया एजेंट, एजेंट को, तब उन्हें कंपेंसेशन देना पड़ेगा। सेम बात एजेंट के लिए कि वो रिनाउंस करने से पहले उन्हें सफिशिएंट रीज़न देना पड़ेगा कि इसके लिए मैं Agency को रिवोक कर रहा हूँ, रिनाउंस कर रहा हूँ। और एक चीज़ जो आप लोग याद रखेंगे कि जो Principal है वो Agency को रिवोक करता है, एजेंट Agency को रिनाउंस करते हैं, ठीक है। Section 205 यहीं पे पूरा होता है। Section 206 पर आते हैं। Section 206 नोटिस की बात कर रहा है कि नोटिस ऑफ रिवोकेशन और रेनंसिएशन, कि नोटिस देना पड़ेगा अगर Agency को रिनाउंस कर रहा है एजेंट या रिवोक कर रहा है Principal. तो रीजनेबल नोटिस को टिक कर लीजिए लाइन कि must be given of such revocation और renunciation, otherwise the damage thereby resulting to the Principal और the agent as the case may be must be make good the one to the one by the other. कि अगर Agency को टर्मिनेट करना है तो नोटिस तो रीजनेबल देना पड़ेगा। क्यों देना पड़ेगा, कब देना पड़ेगा, ये हम पढ़ते हैं। क्योंकि मान लीजिए एक एग्जाम्पल मैं बताता हूँ कि अगर मैं अपना एजेंट, मैं Principal हूँ यहाँ पर, और मैं एजेंट को कहता हूँ कि कल आपको कोई शहर में जाना है, मान लीजिए जयपुर जाना है आपको, और वहाँ पर जाके आपको हमारी कंपनी की एडवर्टीज़मेंट करनी है और कल जाना है उनको, एजेंट को। पर अगर वो आज रात में ही मुझे कह देते हैं कि सर मैं आपकी Agency को रेनाउंस कर रहा हूँ और मैं Agency को टर्मिनेट कर रहा हूँ, तो यहाँ पर मुझे लॉस होगा, ठीक है। और यहाँ पर उस एजेंट ने मुझे रीजनेबल नोटिस नहीं दिया अपनी Agency को डिनाउंस करने से पहले, तो यहाँ पर जितना भी लॉस मुझे हो रहा है उसे एजेंट को मुझे कंपेंसेट करना पड़ेगा, ठीक है। यही ला बात लास्ट लाइन में कही है कंपेंसेशन की, as the case may be must be made good to the one by the other. तो Section 205 के पास में भी लिख लीजिए कि रीड विद Section 206, क्योंकि ये सारे Section 203, 204, 205, 206 ये सब कनेक्टेड है। अब जो 207 सेक्शन है उसको पढ़ते हैं कि वो क्या कह रहा है। Section 207 रिवोकेशन और रेनंसिएशन के बारे में बता रहा है कि एक्सप्रेस और इम्प्लाइड हो सकता है। हुआ क्या कि Contract Act में ना ये एक चीज, ये एक गलती क्या हुई कि Section 207 जो है उसे हमेशा 205 के नंबर पर आना था, क्योंकि पहले बताया जाता है कि रिवोकेशन और रेनंसिएशन हमेशा एक्सप्रेस और इम्प्लाइड होता है। उसके बाद नोटिस का सेक्शन आना था, फिर कंपेंसेशन का। पर अब हम क्या कर सकते हैं कि सेक्शन बनाए इस तरीके से गए हैं, Section 205 को पहले लिखा गया है, 206 को बाद में, 207 को उसके बाद में। तो 207 में ये कहा गया है कि रिवोकेशन और रेनंसिएशन हमेशा एक्सप्रेसली देना पड़ेगा Principal को या एजेंट को, या फिर इम्प्लाइड देना पड़ेगा, ठीक है, दोनों ही तरीके से वो वैलिड रहेगा। Section 208 पर आते हैं। 208 में बताया गया है कि when termination of agent's authority takes effect as to agent and as to third persons. तो यहाँ पे इस सेक्शन में ये बताया गया है कि जब भी Agency को टर्मिनेट करता है Principal तो उसे एजेंट को बताना पड़ेगा। तो Agency कब तक वैलिड है? जब तक Agency का जो टर्मिनेशन है वो एजेंट की नॉलेज में नहीं आया, ठीक है। यही बात थर्ड पर्सन के संदर्भ में भी कही गई है। थर्ड पर्सन कौन? जो उस बिज़नेस के क्लाइंट्स होते हैं। जैसे मेरा कोई बिज़नेस है, जैसे वुडन का जो बिज़नेस है मेरा, फर्नीचर का, तो यहाँ पे एजेंट जो काम कर रहे हैं वो मेरे बिहाफ पे जाके कई बार कॉन्ट्रैक्ट साइन करके आते हैं लोगों के घर घर जाके, अगर वो एडवर्टीज़मेंट करते हैं और हमारा सामान बेचते हैं, तो यहाँ पर उन थर्ड पर्सन को क्या लगता है कि ये जो हैं ये मेरे एजेंट हैं मेरे बिज़नेस के। तो उन थर्ड पर्सन को, उन क्लाइंट को, उन कस्टमर को भी मुझे बताना पड़ेगा कि जी सर आज की ही तारीख से अब ये मेरे एजेंट नहीं है, तो अगर ये आपके पास में अगर आते भी हैं इन फ्यूचर तो ये मेरे लिए नहीं आ रहे हैं, मेरी थ्रू नहीं आ रहे हैं, यहाँ पर मैं रिस्पॉन्सिबल नहीं होऊँगा इनके एक्ट के लिए। तो ये जो बातें हैं Agency के टर्मिनेशन का, ये खुद एजेंट की नॉलेज में भी होना चाहिए और थर्ड पर्सनस की नॉलेज में भी होना चाहिए। यही बात फर्स्ट ये जो इलस्ट्रेशन है इसके अंदर बताई गई कि ए डायरेक्ट करता है बी को कि गुड्स बेचो मेरे बिहाफ पे, ए Principal है, बी एजेंट है, और बी क्यों कहता है कि 5% कमीशन दूँगा जो भी चीज़ आप बेचोगे। तो यहाँ पर ए बाद में अथॉरिटी को, Agency को रिवोक करने की कोशिश करते हैं और करने के लिए वो उसको रिवोक करने के लिए लेटर भेजते हैं कि बी को कि ये आपकी Agency इस लेटर के आपको नॉलेज जब आया इस लेटर के बारे में कि आप तभी उसी समय से आपकी Agency टर्मिनेट हो गई, रिवोक हो गई। कब? जब बी को उस लेटर को पढ़ के नॉलेज आएगी कि हाँ इस लेटर में ये लिखा है कि मेरी Agency टर्मिनेट हो चुकी है, तभी से Agency टर्मिनेट हो जाएगी बी की। तो यहाँ पर उस लेटर को पढ़ने से पहले ही कोई ऐसा कॉन्ट्रैक्ट था, मतलब कोई ऐसा बिजनेस डील थी, वो कर लेते हैं। तो यहाँ पर जो ए है उसे उनका फाइव परसेंट कमीशन देना पड़ा। यही बात Section 208 में कही गई है। वो कम्युनिकेशन एक्सेप्टेंस रिवोकेशन जब हमने वो पहले पढ़ा था फर्स्ट चैप्टर के अंदर प्रपोजल का, वही बात यहाँ भी बताई गई है। तो आप उस चैप्टर के पास में जाके भी लिख सकते हैं कि रीड विद Section 208। तो आपको एक आइडिया रहेगा जब भी आप उस चैप्टर को पढ़ेंगे कि एक ऐसा सेक्शन भी है इस Contract Act में आगे जो आगे भी कम्युनिकेशन रिवोकेशन की बात कर रहा है। Section 209 का मार्जिनल नोट है, Agent's duty on termination of agency by principal's death और इंसेनिटी। डेथ और इंसेनिटी की बात हो रही है किसकी? Principal के डेथ और इंसेनिटी की बात हो रही है। तो उस समय एजेंट की क्या ड्यूटी है कि when an agency is terminated by by the principal dying और बिकमिंग ऑफ अनसाउंड माइंड, कि जब Agency को टर्मिनेट करा जाता है, जब Principal या तो अनसाउंड हो जाए, दिमाग से पागल हो जाए, या उनकी डेथ होने वाली हो, the agent is bound to take, यहाँ पर एजेंट बाउंड है take on the behalf of his of the representatives of his late principal all reasonable steps for the protection and preservation of the interest entrusted to him. मान लीजिए दो महीने की सैलरी देना और अभी भी बाकी था Principal को, और Principal चल बसते हैं, मतलब मर जाते हैं, तो यहाँ पर जो एजेंट है उनको दो महीने की सैलरी उनकी अभी भी पेंडिंग है, तो उसके बाद में उनके जो इंटरेस्ट हैं वो अभी भी पूरी तरीके से सेटिस्फाइड नहीं हो हुए हैं। तो यहाँ पर जो एजेंट है वो उनके जो रिप्रेजेंटेटिव है Principal के जो रिश्तेदार हैं, जो भी बाद में बिजनेस टेक ओवर करने वाले, वो रिप्रेजेंटेटिव उस एजेंट को दो महीने की सैलरी देंगे। तो यहाँ पर उनके कोई भी इंटरेस्ट जो है वो ख़राब नहीं होंगे, वो प्रोटेक्ट रहेंगे और प्रिजर्व रहेंगे। यही बात बताई गई है कि सारे रीजनेबल स्टेप्स वो ले सकते हैं एजेंट अपने इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट और प्रिजर्व करने के लिए। अब जो Section 210 है, 210, 210, तो ये जो है वो सेक्शन सब एजेंट की अथॉरिटी को टर्मिनेट करने की बात कर रहा है, पर अभी तक हमने सब एजेंट वाला चैप्टर, सब चैप्टर कवर नहीं किया है। तो आगे जाके हम सेक्शन को कवर करेंगे जब हम सब, सब चैप्टर जो है सब एजेंट का वो कवर कर रहे होंगे। तो इसके आगे हम आते हैं कि Agent's duty to Principal, की एजेंट की क्या ड्यूटी है Principal के लिए। अब Section 210 को स्किप करने के बाद में हम 211 सेक्शन पर आते हैं, जिसका सब चैप्टर का नाम है Agent's duty to Principal, कि एजेंट की क्या ड्यूटी है Principal के प्रति। अब सारी चीज़ें नीचे से ऊपर की तरफ जा रही हैं कि एजेंट की ड्यूटी Principal के प्रति क्या है, उनकी बातें करनी है। Section टू वन दो सौ ग्यारह जो है काफ़ी जनरल बात कर रहा है, आगे पढ़ते हैं। मार्जिनल नोट कह रहा है कि agent's duty in conducting principal's business.
अब मान लीजिए कि आप या मैं किसी के बिजनेस पे काम करते हैं, कहीं जॉब करते हैं, तो हमारी क्या-क्या ड्यूटीज़ होंगी उसको समझ के अगर हम इन्हें पढ़ेंगे तो हम अच्छे से इन चीज़ों को समझ पाएंगे, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा ऐसी चीज़ें हैं जो इतनी ज़्यादा जनरल है जो हम डे टू डे लाइफ में देखते रहते हैं। तो आगे पढ़ते हैं कि an agent is bound to conduct the business of his principal according to the directions given by the principal. साफ बात है, सबको पता है ये बात कि जो Principal डायरेक्शंस देगा, जिस तरीके से काम करने के डायरेक्शंस होंगे, एजेंट को उसी तरीके से काम करना पड़ेगा। और in the absence of any such direction, और पर अगर कोई डायरेक्शन नहीं देता है Principal, तो according to the custom which prevails in doing business, जो भी तौर तरीके होते हैं किसी भी बिजनेस के, मान लीजिए किसी जूते की दुकान पर अगर हम काम करते हैं तो अगर कस्टमर आएगा तो साफ बात है हमें उन्हें जूते दिखाकर बेचने ही हैं। अब हमें उन्हें जूते दिखाकर सामने वाले से जूते तो खरीदने नहीं होंगे। तो जो कस्टम्स है कि भाई जूता दिखाना है, बेचना है, पैसे लेने हैं और रखने हैं, तो यही चीज़ है कि अगर कोई डायरेक्शंस, कोई इंस्ट्रक्शंस Principal ने नहीं दिए हैं तो वहाँ पर जो नॉर्मल कस्टम, जो कस्टम फॉलो होता है ऐसे बिजनेस के अंदर, वो हम वैसा करेंगे काम। तो at the place where the agents conduct such business, ये लाइन खत्म हुई। अब आते हैं लास्ट लाइन पर कि when the agent act otherwise if any loss be sustain he must make it good to his principal. पर अगर कोई ऐसा काम एजेंट कर जाता है उस बिजनेस में जिससे लॉस हो जाता है Principal को, तो यहाँ पर उस लॉस के लिए कंपेंसेट करना पड़ेगा एजेंट को। किसको? Principal को करना पड़ेगा एजेंट के द्वारा। एजेंट करेगा Principal को कंपेंसेट, क्योंकि लॉस किसने किया? एजेंट ने। तो यहाँ पर यही बात बताई गई है। And if any profit accrues he must account for it. और अगर कोई प्रॉफिट कमाते हैं किससे, फिर उस बिजनेस से एजेंट, तो वहाँ पर उन्हें इस बात का अकाउंट्स देने पड़ेंगे। उस बात का मतलब वो जवाबदार होंगे कि Principal को कि सर ये इतना प्रॉफिट हुआ है और आप देख लीजिए कि इतना प्रॉफिट इस बिज़नेस में मैंने करके दिखाया आपको, या एक डील मैंने साइन करी सर उसमें इतना प्रॉफिट हुआ है। तो अगर कोई प्रॉफिट होगा तो आप वो सारी चीज़ें Principal को बताएंगे। यही बात हुई सेक्शन टू ट्रबल वन, तो यही बात सेक्शन 211 में हुई। मैं उम्मीद कर रहा हूँ बहुत आसानी से समझ आया। सेक्शन 212 पर आते हैं, 212 पर मार्जिनल नोट कह रहा है skill and diligence required from agent. Skill की और डिलीजेंस की बात हो रही है जो एजेंट से रिक्वायर्ड रहती है हमेशा Principal को। तो आइए पढ़ते हैं कि agent is bound to conduct the business of agency with as much skill as is generally possessed by person engaged in similar. तो यहाँ पर जितनी भी स्किल्स बिजनेस में काम आती हैं, जो बिज-, जो पर्टिकुलर बिजनेस Principal कर रहा है, जहाँ पर एजेंट को रिक्रूट किया उन्होंने, Agency दी है, वहाँ तो वहाँ पर एजेंट को जो नॉर्मल स्किल्स हैं उसके हिसाब से ही काम करना है। जो बिजनेस है उस तरीके से उसे वो बिजनेस करना है Principal की एब्सेंस में भी। The agent is always bound to act with reasonable diligence. जो रीजनेबल डिलीजेंस होती है उसी तरीके से एजेंट को बाउंड रहेगा एजेंट Agency के अंदर कि अगर कोई कस्टमर आया तो उन्हें जूता ही बेचना है, और अगर कोई आता है कस्टमर तो उन्हें जूते बेच के उससे पैसे लेने हैं तो पैसे ही लेने हैं, ठीक है। उसके अलावा दूसरी कोई चीज़ नहीं लेनी कि अगर कोई इंसान दूसरी कोई चीज़ देकर बोलता है कि आप मुझे जूते दीजिए, तो यहाँ पर रीजनेबल डिलीजेंस क्या है कि आप ऐसे जो कॉन्ट्रैक्ट है उसमें डील नहीं करेंगे। तो यहाँ पर अपनी रीजनेबल डिलीजेंस के हिसाब से उस एजेंट को काम करना है जितनी स्किल्स उनके अंदर पजेस्ड है। And to make compensation to his principal in respect of the direct consequences of his own neglect want of skill. तो अगर डायरेक्ट कॉन्सिक्वेंसेस, जो डायरेक्ट अगर कोई ऐसा एक्ट करता है एजेंट जिससे लॉस हो जाता है Principal को, तो वहाँ पर उन्हें कंपेंसेट करना पड़ेगा Principal को, ठीक है। कि मान लीजिए जूते लेकर अगर वो पैसे नहीं लेते हैं, भूल जाते हैं Principal कस्टमर से लेना, तो यहाँ पर उन्हें कंपेंसेट करना पड़ेगा Principal को कि सर मैंने जो एक जूता बेचा उसके मैं पैसे लेना भूल गया और मैं उस व्यक्ति को नहीं जानता जो पैसे लेकर, जो जूते लेकर गया। तो यहाँ पर जो एजेंट है वो कंपेंसेट करेंगे Principal को, ठीक है। अब मान लीजिए अगर, हालाँकि अगर Principal अच्छे इंसान होते हैं दिल के, वो भूल देंगे ठीक है कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपने एक बार गलती करी मैं नज़रअंदाज करता हूँ, पर ये सारी बातें दूसरी जगह जो लिखा है Contract Act के अंदर कि आपको कंपेंसेट करना पड़ेगा, ठीक है। और damage which are indirectly but but not in respect of loss, पर यहाँ पर अगर कोई इनडायरेक्ट डैमेज हो जाता है, बहुत रिमोट डैमेज हो जाता है बिजनेस को, जो जिस जहाँ पर एजेंट की सीधी सीधी कोई भी कॉन्सिक्वेंसेस नहीं होते हैं उस लॉस से रिलेटेड, तो यहाँ पर एजेंट कंपेंसेट नहीं करेंगे किसको, Principal को। Section 213 पर आते हैं, एजेंट्स के अकाउंट्स की बात कर रहा है कि एजेंट्स कब कब अकाउंट्स को रेंडर करेगा। तो यहाँ पर agent is bound to render proper accounts to his principal on demand. मान लीजिए दो दिन की छुट्टी पर अगर ये Principal चले जाते हैं या काफ़ी दिनों तक Principal अगर एजेंट से नहीं पूछते हैं कि कितना बिजनेस हो रहा है, कैसे कैसे हमारे जो चीज़ें हैं वो बिक रही हैं या नहीं बिक रही हैं, तो यहाँ पर एजेंट से Principal कभी भी अकाउंट्स मांग सकते हैं और एजेंट की ये ड्यूटी है कि वो उन्हें प्रॉपर अकाउंट्स दें कि कितने जूते या एग्जाम्पल के तौर पे जो एग्जाम्पल हम अभी शुरू से चला रहे हैं तो उसमें कितने जूते उन लोग उन, उस एजेंट ने अभी तक बेचे हैं। ये सारी चीज़ें जितना भी जिस भी चीज़ में जिस भी थिंग के अंदर अगर वो कंपनी या वो बिजनेस डील करता है तो यहाँ पर एजेंट की जिम्मेदारी कि वो प्रॉपर अकाउंट्स दे किसको, Principal को। Section 214 agent's duty to communicate with principal की एजेंट की ड्यूटी है वो Principal से कम्युनिकेट करे। कैसे कम्युनिकेट करे ये हम पढ़ते हैं कि it's the duty of an agent in case of difficulty to use all reasonable diligence in communicating with his principal. कि अगर कोई डिफ़िकल्टी आ रही है बिजनेस को परस्यू करने में तो यहाँ पर एजेंट की ड्यूटी है कि वो बिजनेस के लिए अपने Principal से कंसल्ट करे कि और अगर कोई इंस्ट्रक्शंस भी लेने हैं तो वो Principal से इंस्ट्रक्शन ले। ऐसा नहीं कि बिना इंस्ट्रक्शन लिए ही अपनी तरफ से कोई भी काम करने लग जाए। तो यहाँ पर अगर कोई लॉस होता है फिर तो वो तो कंपेंसेट करना पड़ेगा Principal को, पर अगर इंस्ट्रक्शंस की ज़रूरत है तो आप इंस्ट्रक्शंस लें अपने Principal से और उसके बाद ही Agency को आगे परस्यू करें।
आइए, काफ़ी इंपॉर्टेंट सेक्शन है 215, 215 सेक्शन, जो कह रहा है कि right of principal when agent deals on his own account. On his own account को मार्क कर लीजिए, in business of agency without principal's consent. Without principal's consent को भी मार्क कर लीजिए कि क्या राइट्स हैं उस Principal के कि अगर एजेंट अपने खुद की तरफ से ही कोई ऐसा काम करता है जिसका कंसेंट उसने Principal से नहीं लिया, ऐसा काम का, तो if an agent deals on his own account in the business of agency without first obtaining the consent of his principal and acquainting him with all material circumstances, कि अगर एजेंट खुद के ही टर्म्स पे, खुद के ही विचारों से अगर काम करता है और खुद को ही जिम्मेदार रख के कोई ऐसा काम करता है Agency के अंदर जिसका कंसेंट उसने Principal से नहीं लिया, एंड और जो सर्कमस्टेंसेस थे, मटेरियल सर्कमस्टेंसेस थे जो वहाँ ऑकर्ड हुए, उसके बारे में भी कोई नॉलेज नहीं कराई Principal को या कोई नॉलेज नहीं दी Principal को, तो यहाँ पर Principal जो है वो ऐसे टाइम पर एजेंट का जो Agency है वो रेप्यूडिएट कर सकता है, रिवोक कर सकता है, या जो वो पर्टिकुलर ट्रांजैक्शन है जिसके लिए उसने नॉलेज नहीं दी थी Principal को, उस ट्रांजैक्शन को रेप्यूडिएट खाली खलास कर सकता है, मतलब बंद कर सकता है, कैंसिल कर सकता है ऐसे ट्रांजैक्शंस को। Either that any material fact has been dishonestly concealed from him by the agent, और अगर कोई मटेरियल फैक्ट डिसऑनेस्टली गलत इंटेंशन से कंसील किया, छुपाया गया Principal से, तब भी वो ऐसा काम कर सकते हैं कि उस ट्रांजैक्शन को ही रेप्यूडिएट कर सकते हैं। और तीसरी चीज़, और that the dealing of the agent have been disadvantageous to him, और ऐसे कोई टर्म्स, ऐसे कोई ट्रांजैक्शन से जिसकी कोई नॉलेज नहीं थी Principal को, उससे अगर Principal को लॉस हो जाता है एजेंट की एक्टिविटीज़ से, तो वहाँ पर भी वो उस ट्रांजैक्शन को रेप्यूडिएट कर सकते हैं। आइए एक इलस्ट्रेशन पढ़ते हैं ए वाली, जिससे समझ आ जाएगा कि ये क्या कहना चाहता है। तो इलस्ट्रेशन कह रही है कि A directs B to sell A's estate. A जो है वो Principal है, बी जो है वो एजेंट है। ए जो है वो Principal, वो बी को कहता है कि मेरी एक ज़मीन है वो आप बेच दीजिए। एस्टेट को यहाँ पर ज़मीन के तौर पर लेके चलते हैं। तो बी क्या करता है कि उस ज़मीन को बेचता तो नहीं है, खुद के नाम से खरीद लेता है। पर किस कैसे खरीदता है? सी के नाम से खरीद लेता है, खुद के नाम से नहीं, सी के नाम से खरीद लेता है। पर हालाँकि उस ज़मीन के पैसे बी ने दिए हैं और बी ने अपने लिए ही वो ज़मीन खरीदी है, ठीक है। On discovering that B has bought the estate for himself, जब वो चीज़ें इस ट्रांजैक्शन की, इस ज़मीन बेचने और ख़रीदने के ट्रांजैक्शन की नॉलेज तो ए, ए को नहीं थी कि बी ने खुद के लिए ख़रीदा है सी के नाम से, तो जब ए को अपनी ही तरफ से पता चलता है कि बी ने ज़मीन जो है वो खुद के लिए ख़रीद ली, तो यहाँ पर ए जो है उस ट्रांजैक्शन को, उस सेल को रेप्यूडिएट कर देता है, कैंसिल करने की कोशिश करता है और कैंसिल कर देता है। If he can show that the B has dishonestly concealed any material fact और that sale has been disadvantageous to him, अगर इफ़ मतलब अगर उस सेल से एजेंट को, मतलब जो बी है उसने डिसऑनेस्टली गलत इंटेंशन से छुपाने की कोशिश करी कोई मटेरियल फैक्ट ए से, या फिर उस सेल से बी को मतलब ए को कोई लॉस हुआ, तब इन दोनों जगह पर ए जो है वो इस ट्रांजैक्शन को रेप्यूडिएट कर सकता है। यही बात सेक्शन 215 में भी कही गई थी। अब जो सेक्शन 216 है वो Principal के बेनिफिट की बात कर रहा है। जी हाँ, principal's right to benefit gain by an agent dealing on his own account in business of agency. कि Principal को, Principal के पास में बेनिफिट है अगर कोई ऐसी डील एजेंट करता है उस बिजनेस के अंदर रहकर जिससे एजेंट को बेनिफिट होता है काफ़ी ज़्यादा, ठीक है, और Principal का वहाँ पर राइट है उस बेनिफिट को गेन करने का। If an agent without the knowledge of his principal, पर पहली चीज़ क्या एसेंशियल है कि अगर उस चीज़ की नॉलेज नहीं है Principal को तभी वो Principal को बेनिफिट मिलेगा। कि if an agent without the knowledge of his principal deals in the business of agency, मतलब उस Agency के बिजनेस में रहकर ही एजेंट ऐसा कोई काम करता है जिसकी नॉलेज नहीं थी Principal को, तो वहाँ पर बेनिफिट देना पड़ेगा। ऑन his own account, खुद के ही अकाउंट से, मतलब खुद की तरफ से, खुद के ही बेनिफिट के लिए एजेंट अगर ऐसा कोई काम करता है जिसकी नॉलेज Principal को नहीं है, तो वहाँ पर वो बेनिफिट ट्रांसफ़र करना पड़ेगा Principal को। आगे पढ़ते हैं, instead of an account of his principal the principal is entitled, पढ़िए और लिखिए और टिक करिए, the principal is entitled to claim from the agent any benefit which may have resulted him to him from the transaction. नीचे इलस्ट्रेशन है, बहुत सटीक इलस्ट्रेशन है, बिल्कुल पॉइंट पर है ये इलस्ट्रेशन कि A directs B his agent to buy a certain house for him. A जो है वो Principal है, बी जो है वो एजेंट है। ए ने कहा कि एक घर है वो आप मेरे लिए खरीद के आइए, ठीक है। तो यहाँ पर बी क्या करता है, ए को कहता है कि वो घर नहीं खरीद पाया मैं। जो फिर एजे Principal है वो चुपचाप बैठ जाता है कि चलिए अब वो नहीं खरीद पाया तो क्या कर सकते हैं। पर यहाँ पर इस चीज़ की नॉलेज नहीं होती बी को कि उस बी ने, उस एजेंट ने वो घर है ना वो अपने नाम से ही खरीद लिया, ठीक है। यहाँ पर वो काम क्या था, वो प्रॉपर्टी डीलिंग का काम करते थे। एक डी, एक डील बताई कि ये घर अपने मेरे नाम से खरीद लीजिए, और बी ने क्या करा कि झूठ कह दिया कि वो घर अब नहीं है, वो घर बिक चुका है कहीं भी, एक्स वाई जेड कुछ भी कह दिया रीज़न, और खुद के लिए वो घर धोखाधड़ी से खरीद लिया। ए मे ऑन डिस्कवरिंग, जब ए को ये बात पता चली तो बी जो, बी ने जो घर खरीदा है, तो यहाँ पर ए जो है वो कंपेल कर सकता है बी को कि जो घर आपने खरीदा है, जिस भी प्राइस में खरीदा है उस प्राइस में अब आप मुझे बेचिए ये घर, ठीक है। तो यहाँ पर Principal के पास में राइट है उस बेनिफिट को लेने का। सेक्शन 216 खत्म होता है, 217 पे आते हैं। सेक्शन 217 का मार्जिनल नोट एजेंट के राइट्स की बात कर रहा है, ठीक है। ऊपर Principal के राइट्स की बात हो रही थी 216 में, नीचे 217 में एजेंट्स के राइट्स की बात हो रही है कि एजेंट्स का राइट है कि उस पैसे को या उस सम को वो रिटेन करके रख सकें जो उन्हें रिसीव हुआ है, ठीक है। An agent may retain out of any sums received on account of the principal in the business of agency. Agency के अंदर एजेंट को अगर कोई सम रिसीव हुआ है तो उसके पास में राइट है उस सम को, उस पैसे को अपने पास में रखने का।
ऐसी बात क्यों कही है ये हम आगे समझेंगे इसी लाइन, इसी पैराग्राफ के अंदर कि all money due to himself in respect of advances made. मान लीजिए उस व्यक्ति के ऊपर कोई एडवांसेस, मान लीजिए कोई एडवांसेस, कोई पैसा बकाया था Principal का जो उसे एजेंट को देना था और वो नहीं दे पा रहा था, तो जो भी सम एजेंट ने रिसीव करा है बिजनेस के अंदर, तो उस सम को वो अपने पास में रख सकता है, क्योंकि वहाँ पर उस Principal को तो पहले ही उसे पैसा देना था और जो कि वो नहीं दे पा रहे थे। तो इसके लिए अगर कोई पैसा एडवांस में देना बाकी है तो उस पैसे के लिए जो पैसा एजेंट के पास में है वो पैसा वो अपने पास में रख सकता है। और expenses properly incurred by him in conducting such businesses. और अगर कोई दूसरी बात क्या है कि और पे सर्कल कर लीजिए, अगर और अगर कोई एक्सपेंस, कोई खर्चा अगर उस बिजनेस को चलाने के लिए एजेंट ने खुद की जेब से किया था, तब भी उस खर्चे के लिए वो जो पैसा उसे मिला है, मतलब उस बिजनेस डील से मिला है, तब भी वो पैसा अपने पास में रख सकता है, ताकि उस खर्चे का वो जो खर्चा भी एजेंट ने किया है वो उसे माइनस करके बाकी बचा पैसा Principal को दे दे। ठीक है। और तीसरी चीज़ जो है, अगर मान लीजिए कोई सैलरी पेंडिंग है एजेंट की या रेम्यूनरेशन, वैसे एजेंट हमेशा कमीशन बेसिस पे काम करते हैं, तो अगर कोई कमीशन या सैलरी बाकी है रेम्यूनरेशन के तौर पर एजेंट की, तब भी उस पैसे से वो खुद को पहले पे करेगा एजेंट, और उसके बाद में वो जो बचा पैसा है अगर बचता है तो वो उस पैसे को Principal को दे देगा। तो यहाँ पर एजेंट के राइट्स हैं पैसे को रिटेन करने के लिए। 217 सेक्शन ख़त्म होता है, 218 पर आता। अब जो 218 सेक्शन है वो काफ़ी जनरल बात कर रहा है, इसकी नॉलेज हम सबको होती है कि अगर कोई Agency के अंदर एजेंट काम करता है तो जो भी पैसा उस बिज़नेस के अंदर उसे मिलता है, मान लीजिए जो फर्नीचर का काम हमारा था, जो फर्नीचर बेचने, बेचने के बाद थर्ड पार्टी को जो पैसा उसे मिला, तो वो पैसा एजेंट, एजेंट की ड्यूटी क्या है कि वो पैसा आकर वो Principal को दे। तो यहाँ पर यही बात करी गई है कि agent's duty to pay sum receive for Principal. तो जो पैसा है वो एक्चुअल में तो Principal के लिए ही रिसीव हुआ है, तो वहाँ पर एजेंट की ड्यूटी है उस पैसे को लाकर Principal को दे। बहुत छोटा सेक्शन था, 219 सेक्शन पर आते हैं। Section 220 एजेंट के मिसकंडक्ट की बात कर रहा है कि अगर एजेंट कोई मिसकंडक्ट कर देता है अपनी Agency के अंदर, तब उन्हें रेम्यूनरेशन, उनको जो उनकी सैलरी है, कमीशन है, वो नहीं दिया जाएगा। Agent not entitled to remuneration for the business conducted, ये मार्जिनल नोट है। अब आगे डेटा पढ़ते हैं कि an agent who is guilty of misconduct in the business of the agency, agent अगर को गिल्टी हो जाता है किसी मिसकंडक्ट के लिए बिजनेस के अंदर Agency के, तो is not entitled to any remuneration respect of the part of the business which he has misconducted. अगर उन्होंने कहीं भी किसी भी तरीके से मिसकंडक्ट किया Agency में, तो उन्हें उसके लिए जो क्या सज़ा मिलेगी कि वो जो सैलरी, जो उनको रेम्यूनरेशन मिलने वाला था वो नहीं दिया जाएगा उन्हें।
इसके लिए आप इलस्ट्रेशन पढ़ सकते हैं। मैं मानता हूँ कि इलस्ट्रेशन बी अगर आप पढ़ेंगे तो आपको बिल्कुल समझ आ जाएगा कि ये सेक्शन जो है वो क्या कह रहा है। अब जो Section 221 है वो हमारा आखिरी सेक्शन होगा आज के लेक्चर के लिए, पर ये सेक्शन लियन की बात कर रहा है। जी हाँ, लियन की राइट्स की बात कर रहा है कि agents lien on principal's property, कि एजेंट लियन कर सकता है Principal's प्रॉपर्टी के ऊपर। कैसे? सेकेंड लाइन से पढ़ी, फर्स्ट लाइन को तो इग्नोर करिए कि in absence of any contract वाली। An agent is entitled to retain goods, agent entitled है बिल्कुल अपने पास में गुड्स रखने के लिए, पेपर्स रखने के लिए, प्रॉपर्टी रखने के लिए, चाहे वो मूवेबल प्रॉपर्टी हो, इमूवेबल प्रॉपर्टी हो, पर ये सारी चार चीज़ें जो जिनके बारे में मैंने बात करी कि जिन चीज़ों को वो रख सकता है वो वो चीज़ें किसकी हैं, Principal की, या Principal से जो चीज़ें रिसीव करी एजेंट ने उन सब चीज़ों को एजेंट अपने पास में रख सकता है until the amount due to himself for commission, disbursement and services in respect of same has been paid और अकाउंटेड फॉर टू हिम। जब तक जो पैसा बकाया है एजेंट का Principal के ऊपर, जैसे कि कमीशन जो एजेंट को मिलना था और अभी तक Principal ने नहीं दिया है, या अगर कोई सर्विसेज दी हैं एजेंट ने और उसका पैसा उसे नहीं मिला है, तब तक जो पैसा उन्हें पे नहीं किया जाता तब तक एजेंट का राइट है कि वो जो प्रॉपर्टी है Principal की उसके ऊपर वो अपने पास में वो प्रॉपर्टीज़ रख सके। तो यहीं तक था हमारा ये लेक्चर की जो सीरीज़ थी, लेक्चर 19, वो ख़त्म होता है। मैं उम्मीद करता हूँ कि सारे सेक्शन आपको समझ आए। आगे हम Principal की ड्यूटी के बारे में पढ़ेंगे, अभी हमने एजेंट्स की ड्यूटी के बारे में पढ़ा है, और आगे मैं उम्मीद ये रख रहा हूँ कि आप ये सारी चीज़ें पढ़ रहे हैं, रिवाइज़ कर रहे हैं बार बार। इसके बाद में मैं आपसे अलविदा लेना चाहता हूँ। Thank you and have a good day.